बर्गर खाने का कोई समय नहीं होता, जब मिले खाही लेते हैं, बड़े हो या बच्चे, ये बर्गर खाने के बाद मेरे बच्चे बोलते हैं, ममा इसके आगे तो मेक्डॉनल्स भी फेल है, स्टार्ट करते हैं, 10 मीडियम साइज बॉल्ड आलू लेंगे, जिससे लगबग आपके 10 टिक्की बन जाएगे, सुखा पोहा लेना है, आलू का 1 3rd quantity रहेगा पोहा का, नमक, जीरा पाउडर, लाल मिर्च और काला नमक, ये है मेयोनीज, बर्गर वाले बन, धनिया पत्ता, घी या फिर बटर, ये है प्याज और टमाटर, एक परतन में टिक्की बनाने के लिए एक एक करके आलू लेकर मैश कर लेंगे, ये टिक्की बहुत करारी और बहुत टेस्टी बनती है, सेम टिक्की को आप टिक्की चार्ट में भी यूज कर सकते हैं, और सर्फ अकेली टिक्की खानी हो तो भी बहुत टेस्टी लगती है, अब इसको साइड में रखते हैं और पोहा को दो बार पानी से धू लेते हैं पोहा आलू की सब नमी एब्सॉब कर लेता है और जिस वज़े से टिकी करारी बनती है और सेखते वक्त बिखरती भी नहीं है पोहा को हमने दो मिनिट छोड़ दिये है ताकि वो सॉफ्ट हो जाए हाद से पोहा को अच्छी से मैश करते हुए आलू में डाल देंगे अब डालते हैं मसाले जीरा पाउडर अब डालेंगे नमक लाल मिर्च पाउडर और काला नमक थोड़ा सा धन्या पत्ता भी अब बस अच्छी से मैश करते हुए और ऐसे करके सारी टिक्कियां धीरे धीरे तयार कर लेंगे टिक्की अच्छी मोटी बनाईएगा तो खाने में मज़ा आएगा अगर आपके घर में गेस्ट आ रहे हो या फिर बच्चों की बर्दे पाटी हो तो इन टिक्की को आप दो या तीन दिन पहले भी बनाकर फ्रीजर में स्टोर कर सकते हैं अब पैन गैस पे चड़ाते हैं टिक्की को फ्राई करने से पहले आदी घंटे आप फ्रीजर में रगते हैं इससे टिक्की बहुत क्रिस्प बनेगी और ओयल भी कम अब्जॉब करेगी टिक्की को हम बीफ फ्राई नहीं करेंगे शालो फ्राई ही करेंगे बटर में धन्या पत्ता डाल कर बंज सेखते हैं तो फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा जब तक ओयल गरम हो रहा है हम बंज में प्यार से बटर लगाएंगे दौनों तरफ और सेख लेंगे अब आप देखेंगे ओयल गरम हो गया है अब फ्लेम को मीडियम कर देंगे और एक एक करके टिक्की डालते जाएंगे टिक्की डालने के बाद बार-बार हिलाना नहीं है, उसको अच्छी से सीखने देना है, अब प्याज और टामाटर को एक मिनित के लिए दौनों तरफ से से शेख लेंगे, सर्फ उसका कच्छापन खतम करना करें, टिक्की को चेक करते रहेंगे और साइट से देखेंगे तो स प्लेन में ही सेखना है, हरबड़ी नहीं कर देखते बक। जैसे ही टिक्की रेडी हो जाए, बाहर निकालेंगे, अब हमारे तीनों एलेमेंट्स रेडी है, बंस, टिक्की और सालड, अब बर्गर्स को अरेंज करते हैं, बंस के बेस पर लगाएंगे मियोनी, उस पर रखे करेंगे प्याज और टमाटर इसमें आप अपने टेस्ट के हिसाब से और भी चीज़े आड़ कर सकते हैं जैसे कि मस्टर्ड सौर्स के लिए तेस्टी टेस्टी बर्गर तयार हैं आपके समय के लिए धन्यवाद लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीज़ेगा थैंक यू